देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आपके लिए हम प्रश्न करा रहे हैं। प्रश्न जो है यहाँ पर 15 है आपके लिए। देखिए क्या प्रश्न है। तो यहाँ पर प्रश्न ये है कि 50 से 500 के बीच 7 से विभाजित होने वाली सभी प्राकृतिक संख्याएं ज्ञात कीजिए कि कितनी होंगी। तो हम यहाँ पर नंबर लिख लेते हैं 50 और यहाँ लिख लेते हैं 500। इनके बीच संख्याएं लिख ली हैं जो 7 से विभाजित होने वाली हैं। तो 50 के आगे जब हम नंबर को बढ़ाएंगे तो यहाँ पर जो पहला नंबर आएगा वो आएगा यहाँ पर 56, ये 7 से विभाजित होगा। इसी हिसाब से यहाँ पर आगे जो नंबर आएगा अगला वो आएगा 63, ये भी 7 से विभाजित होगा। और फिर इधर 500 से पहले नंबर कौन सा आएगा, वो आएगा आपके लिए यहाँ पर 497, ये भी 7 से विभाजित होगा। इसका मतलब 50 और 500 के बीच में संख्याएं ये वाली होंगी, तो 56 से लेकर के होंगी यहाँ पर डॉट डॉट करके 497 ये होंगी। तो इस हिसाब से यहाँ पर आपके लिए सभी संख्याओं को निकालना पड़ेगा कि 50 से 500 के बीच कितनी संख्याएं होंगी। तो पहला हम टर्म मान लेते हैं ए बराबर 56 और डी का मान आ जाएगा यहाँ पर 63 माइनस 56। तो इस हिसाब से कितना हो जाएगा यहाँ पर सात, सात आ जाएगा यहाँ पर, डी का मान 7 यानी कॉमन डिफरेंस 7 हो गया। तो यहाँ पर हमें नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है यानी पदों की संख्या निकालनी है एन। तो एल बराबर यहाँ पर a plus n minus one into D, ये सूत्र को लगा देना है। एल का मान है हमारे यहाँ पर 497 बराबर ए का मान है 56 plus n minus one into D, D का मान है हमारे यहाँ पर कितना है, डी का मान 7, यानी कॉमन डिफरेंस 7 चल रहा है। तो ये हो जाएगा 497 माइनस का 56 equal to n minus one into seven. तो इसको यहां पर घटा लेंगे तो ये हो जाएगा आपके लिए 7 में से यहां पर 6 गया 1 बचा, और 9 में से 5 गया यहाँ पर 4 बचा, और ये 441। तो ये बचा 441 बराबर में 7 की गुणा एन से हो जाएगी सात एन, 7 की गुणा 1 से हो जाएगी तो माइनस का 7। तो 441 और यह 7 इधर जुड़ जाएगा बराबर में सात एन, 441 और 7 जुड़ जाएगा तो 400 आप पर यहाँ पर 48 हो जाएगा बराबर में सात एन। तो एन बराबर हो जाएगा आपके लिए 448 और बटे में 7। इसको काट देंगे यहाँ पर, सात छंग बयालीस बचा यहाँ पर दो अट्ठाईस, सात चौको अट्ठाईस, यानी एन बराबर जो आ गया यहाँ पर वो आ गया 64।
तो इसका मतलब हुआ यहाँ पर चौसठ पद होंगे, जो कि इस तरीके से यहाँ पर 50 से 500 के बीच कितने पद होंगे, चौसठ पद होंगे यहाँ पर इस सीरीज में जो बात ये की जा रही है। तो इसमें ये हो गया सवाल आपके लिए पंद्रहवां क्वेश्चन। अब है सोलहवां क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। तो सोलहवें प्रश्न पर यहाँ पर बात करते हैं। सोलहवां प्रश्न क्या है, लिखा है यदि एक समांतर श्रेणी के एमवे पद का एम गुना और एनवे पद के एन गुने के बराबर हो तो सिद्ध करो कि समांतर श्रेणी का एम प्लस एनवा पद जो होगा वो शून्य होगा। इस बात को हमें प्रूफ करना है। तो एमवे पद का एम गुना है, यानी टी एम अगर माने हम एम पद तो एम गुना कर देंगे एम इंटू टी एम बराबर एनवे पद के एन गुने के बराबर है, यानी एनवा पद अगर हमने बनाना है टी एन और उसमें एन से गुणा करा दिए इसके बराबर है। और आपसे पूछा गया है कि एम प्लस एन वह पद जो होगा वो शून्य होगा, इस बात को हमें प्रूफ करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर इस बात को रखते हैं। देखिए एम लिखा हुआ है तो मैंने लिखा एम गुणे टी एम, यानी एम वा पद अगर लिखेंगे तो इस, ये हो जाएगा a plus m minus one into d, ये हो जाएगा एम वा पद। इस हिसाब से एन वा पद अगर हम लिखेंगे इधर तो ये हो जाएगा a plus n minus one into d. देखिए यहाँ पर एम वा पद था तो हमने m minus one into d लिख दिया, यहाँ पर एन वा पद है तो हमने लिख दिया n minus one into d. अब इनको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, एम लिख लेंगे इंटू में a plus m d, m d minus का डी ये हो जाएगा बराबर में एन इंटू यहाँ पर हो जाएगा आपके लिए a plus n d minus का डी, ये हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके लिए हमें डी का मान निकालना पड़ेगा कि डी का मान क्या आएगा, क्योंकि डी की वजह से ही हमें यहाँ पर ए का मान निकालना पड़ेगा। तो इस हिसाब से यहाँ पर गुणा कराएंगे और गुणा कराएंगे तो यहाँ हो जाएगा एम ए और एम स्क्वायर डी और माइनस का एम डी बराबर यहाँ पर हो जाएगा N A N square D और माइनस का एन डी, ये हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एम ए है, मैंने लिख दिया एम ए, एन ए को इधर ले आऊंगा, एन ए इधर आ गया प्लस एम स्क्वायर डी और एन स्क्वायर डी को इधर लाऊंगा तो माइनस का एन स्क्वायर डी हो जाएगा, माइनस का एम डी और ये एन डी इधर ले आऊंगा प्लस का हो जाएगा N D equal to zero.
Thank you तो बोलो ना
अब यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर आप ए कॉमन ले सकते हो तो मैंने ए कॉमन ले लिया, बचेगा एम माइनस एन। यहाँ पर मैंने डी कॉमन ले लिया तो डी कॉमन ले लिया, बचेगा m square minus n square.
बस एंड कर।
और यहां पर मैं माइनस कॉमन ले लूंगा, डी माइनस डी कॉमन ले लूंगा, इस हिसाब से डी कॉमन आ सकता है। तो यहां पर बचेगा हमारे पास, जब माइनस कॉमन आ गया तो ये तो प्लस का हो जाएगा और ये वाला माइनस का हो जाएगा एम माइनस एन और डी कॉमन आ चुका है बराबर में जीरो।
तो देखिए m माइनस एन से सब जगह भाग चला जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर a into m minus n और plus d into m square minus n square लिखा हुआ है, तो मैं लिख सकता हूँ m माइनस एन और एक बार में m प्लस एन और फिर d into m minus n equal to zero. तो m माइनस एन से हम पर पूरी तरीके से भाग दे देंगे, m माइनस एन से यहाँ भी भाग, m माइनस एन से यहाँ भी भाग और m माइनस एन से यहाँ भी भाग चला जाएगा। इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बचेगा a plus d into m plus n और माइनस का यहाँ पर बचा d इक्वल टू जीरो, ये बचा। तो यहाँ पर हमें यहाँ पर d का मान निकालना है इस हिसाब से। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास बचा a प्लस d कॉमन ले लेंगे तो बचेगा m plus n minus one equal to zero, समीकरण नंबर एक। अब इस हिसाब से हमें यहाँ पर m प्लस एनवा पद निकालना है, तो देखिए हम लिखेंगे m प्लस एनवा पद, m प्लस एनवा पद, तो यानी टी m प्लस एन वा पद हमको निकालना है। ये मान के चलेंगे ये जो टर्म है आपको प्रूफ करनी है कि जीरो होगा m प्लस एन वा पद। तो हम लिखेंगे a plus m plus n minus one into d, ये निकालना। अब आप ये देखिए समीकरण एक से हम लिख सकते हैं m plus n minus one into d, ये वाला देखिए यहाँ पर कितना आया, ये पूरी तरीके से अगर मैं पूरा पूरा यहाँ पर लिखूं d into m plus n into ये वाला, तो a का मान इस हिसाब से कितना आ जाएगा, यहाँ पर ये टर्म लिखूंगा तो जीरो आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ अगर मैं a का मान निकालूं तो ये हो जाएगा माइनस में, तो माइनस का d into m plus n minus one, ये वाला माइनस का यहाँ पर रख दूंगा तो a प्लस यहाँ पर जो ये a का मान हो जाएगा माइनस का d m plus n minus one और ये प्लस में है m plus n minus one into d. तो आप देखें ये प्लस में, ये माइनस में, ये प्लस में, ये कैंसिल हो जाएगा, इसका मतलब हमारे पास आ गया जीरो। ये हो गया m प्लस एन वा पद जो हो गया वो जीरो हो गया, यानी m प्लस एन वा पद यहाँ पर आपके लिए जीरो आ जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर आपने यहाँ पर प्रश्न हो गया है m प्लस एन वा पद जीरो हो गया। अब बात करेंगे यहाँ पर अगले प्रश्न की, और इसका 17 प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो 17 प्रश्न करेंगे। देखिए यहाँ पर बच्चों हम आपके लिए सत्रहवां प्रश्न करा देते हैं और इस तरीके से लघु उत्तरीय प्रश्न आपके खत्म हो जाएंगे। तो सत्रहवां प्रश्न यहाँ पर है कुछ इस प्रकार, देखिए लिखा है यदि एक समांतर श्रेणी का सातवां पद माइनस एक है, इसका मतलब T seven equal to minus का वन मान लिया। सोलहवां पद सत्रह है, यानी टी सिक्सटीन इक्वल टू सेवनटीन, ये सोलवा जो पद है वो सत्रह है, तो उसका व्यापक पद ज्ञात करना है, यानी एनवा पद आपको ज्ञात करना है। तो टी सेवन लिखा हुआ है, इसका मतलब है इस हिसाब इससे इसको लिख सकते हैं a plus six d equal to minus का वन, इक्वेशन नंबर वन मान लेंगे। इस हिसाब से टी सिक्सटीन को लिख सकते हैं a plus fifteen d equal to seventeen, ये इक्वेशन नंबर टू हो गई। अब इन दोनों समीकरणों को सॉल्व करके ए और डी का मान निकालना पड़ेगा, तो हम इन्हें घटा देते हैं, a plus six d equal to minus one और a plus fifteen d equal to seventeen, minus कर देंगे यहाँ पर तो ये कैंसिल हो जाएगा, और ये आपके लिए पंद्रह है यहाँ पर, और पंद्रह में से यहाँ पर आपके लिए छह घटा देना है, तो सिंपल है यहाँ पर आपके लिए नौ बचेगा, वो भी माइनस का, तो बच गया नौ डी बराबर सत्रह माइनस का और एक अट्ठारह हो गया, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो नौ डी बराबर हो गया अट्ठारह और डी बराबर हो गया अट्ठारह बटे नौ, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, यानी डी का मान हो गया दो। अगर ये डी का मान दो आया तो समीकरण एक से ए का मान निकाल लेंगे, तो डी का मान समीकरण एक में, तो a plus six into D का मान हमारे पास है दो बराबर में माइनस का वन, तो a plus बारह बराबर में माइनस का वन, तो a बराबर हो जाएगा माइनस वन और बारह इधर चला जाएगा माइनस का बारह, तो a बराबर हो जाएगा माइनस का थर्टीन। A का मान आ गया और d का भी मान आ गया है, तो हम इसका व्यापक पद निकाल सकते हैं। तो T N equal to A plus N minus one into D, T N equal to हो जाएगा ए का मान minus thirteen plus N minus one, N minus one into D, D का मान हमारे पास है यहाँ पर दो, तो ये हो जाएगा T N equal to minus का thirteen plus two into N minus one, ये हो जाएगा हमारा व्यापक पद। इस तरीके से अगर हम एन का पद जो भी मान बदलते जाएंगे तो यहाँ पर हमारे लिए टर्म आती चली जाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर यह प्रश्न हमारा खत्म हुआ। लघु उत्तरीय प्रश्न आपका समाप्त हो चुके हैं। अब जो है आपके लिए प्रश्न है विस्तृत उत्तरीय, वो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। पूरे विस्तृत उत्तरीय प्रश्न जितने भी होंगे वो आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे।